Welcome to Vocab Simplified, this is Pankaj Ojha. आ गया हूँ आपके लिए क्लास फाइव लेकर। इसमें अगेन हम देखेंगे वोकैब के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आइए शुरू करते हैं, लेते हैं आज का पहला question. She tartly reminded him that he had never experienced prison himself. यहाँ पर टार्टली का आपको मीनिंग बताना है और उसका सिनोनिम भी बताना है। क्या होगा? पोलाइटली होगा, ग्रेशियस होगा, सार्केस्टिक होगा या जेंटली होगा। Question number one, respond immediately. She tartly reminded him that he had never experienced prison himself. What do you mean by tartly? अगर आप किसी को टार्टली रिमाइंड कराते हैं या कोई चीज़ टार्टली बोलते हैं, it means आप उसको सार्केस्टिकली बोलते हैं। सार्केस्टिकली, ओके, सार्के सॉरी, यहाँ पर क्या होगा? सार्केस्टिकली। और सार्केस्टिक का मतलब क्या होता है? थोड़ा सा अनकाइंड तरीके से बोलते हैं, ओके, शार्प और अनकाइंड तरीके से। सार्केज्म का क्या लिए रहता है? शार्पनेस और अनकाइंड, अनकाइंड तरीके से बोलते हैं, ठीक है। और तो उसने क्या किया, बहुत सार्केस्टिक ढंग से उसे याद दिलाया कि मैंने कभी अपने जीवन में मैं कभी जेल नहीं गया हूँ, ओके। कहने का मतलब उसका ये एक तरह से उस पर कमेंट था जिस व्यक्ति को रिमाइंड करा रहा था कि तुम जेल गए हो, मैं नहीं गया हूँ कभी। ये देख लीजिए इसका explanation, tartly in a way that is quick और sharp and slightly unkind, okay. You don't seem to appreciate the situation, he exclaimed tartly. तो टार्टली मतलब कोई चीज़ जब आप एक तरह से किसी पर सार्केस्टिक ढंग से बोलते हैं, थोड़ा सा शार्प और अनकाइंड ढंग से बोलते हैं और उस पर थोड़ा एक तरह का प्रहार होता है शब्दों के, जब आप बाण चलाते हैं तो वो होता है टार्टली या सार्केस्टिक ढंग से। Question number two, his mother admonished him for eating too quickly. Admonish आपको सबको पता होगा, if you are preparing, praise, scold, extol, applaud, क्या हो जाएगा यहाँ पे बताएं। तो दोस्तों अगर क्वेश्चन नंबर टू की बात करें हम, तो क्वेश्चन नंबर टू में एडमोनिश का सिनोनिम हो जाएगा स्कोल्ड करना। एडमोनिश होता है, स्कोल्ड करना होता है, और सारे वर्ड होते हैं जो आप मुझे कमेंट में बताइएगा। रेप्रीमांड करना, ओके।
रेप्रीमांड करना। और कोई फ्रेज बताइएगा जिसका मतलब होता है किसी को डांटना। Admonish to tell someone, uh, someone that they have done something wrong. He not only speaks Hindi fluently but English as well. दोस्तों ये एक बाय मिस्टेक एक दो क्वेश्चन आज आ गए हैं ग्रामर के, लेकिन इनको देख लीजिए आप, इट इज़ बाय मिस्टेक। तो यहाँ पे नॉट ओनली बट आल्सो का आपको देखना होगा। He not only speaks Hindi fluently but English as well. यहाँ इंग्लिश आया है बट इंग्लिश, तो इसको इंग्लिश के हिसाब से इसको हिंदी में भी एडजस्ट कर लीजिए इसकी। He not only he not only speaks Hindi fluently but English as well. तो इसको कैसे एडजस्ट करेंगे? क्वेश्चन नंबर थ्री, तो क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो क्या हो जाएगा यहाँ, इसको इम्प्रूव करना है, सेंटेंस इम्प्रूवमेंट है। Question number three, but English की जगह क्या हो जाएगा? But also English, but also. He not only speaks Hindi but also English, ऐसे हो जाएगा। तो तीन में यहाँ पर बी सही हो जाएगा। ओके, तो ये ध्यान में रखना है आपको। और ये बाय मिस्टेक आया है, वो कैब के का ये बेसिकली चैनल है। और ये कि नॉट ओनली बट आल्सो की पूरी एक्सप्लेनेशन दी हुई है। Not only but also is usually used to emphasize and connect two words or phrases simultaneously, parallelism being uh, the primal goal. Uh, it is correlative conjunction and we use it uh, at the middle uh, and end of sentence. जैसे he plays his role but only funny, uh, not only funny uh, but also naturally. ये क्वेश्चन देखते हैं। The precocious children need careful parenting. देखिए जो प्रिकॉशियस बच्चा होगा वो कैसा बच्चा होगा आपको बताना है, एंटोनिम बताना है, लेकिन उसके पहले प्रिकॉशियस का मतलब तो हमें जानना पड़ेगा। तो प्रिकॉशियस का मतलब होता है दोस्तों वो बच्चा जो प्रिकॉशियस, देखिए नाम ही है ना, तो प्रिकॉशियस बच्चा जो होगा वो पहले से, जैसे जो चीज़ उसे पंद्रह साल में करनी चाहिए वो दस साल में ही कर लेगा। ओके, जो चीज़ उसे बीस साल में करनी चाहिए वो पंद्रह साल में ही वो अचीव कर लेगा। इस तरह का बच्चा प्रिकॉशियस बच्चा कहलाएगा। ओके, तो इसका एंटोनिम क्या होगा? इसका एंटोनिम अगर हम बात करें तो precocious children need careful parenting. जो ऐसे बच्चे होते हैं तो उनको केयरफुल पेरेंटिंग की ज़रूरत होती है, अच्छे से पालन पोषण की ज़रूरत होती है। तो इसका एंटोनिम क्या होगा प्रिकॉशियस का? यहाँ पे टार्डी होगा, हर काम को बहुत धीमा करेगा टार्डी, वो बहुत तेज करेगा, अपनी उम्र से पहले ही कर लेगा।
ये देखिए, precocious, uh, especially of children showing mental development or achievement much earlier than usual. Okay, the precocious child, uh, a precocious child, she went, uh, to university at the age of 15. Tardy, delayed beyond the expected or proper limit. जब आपसे उम्मीद किया जाता है उस लिमिट से ज़्यादा आप डिले कर देते हैं तो वो टार्डी कहलाता है। Her younger son has an extreme fear of dogs, her son has. अगर एक्सट्रीम फियर ऑफ डॉग हो तो उसे कौन क्या कहेंगे? एगोराफोबिया, हाइड्रोफोबिया, एक्वाफोबिया, सिनोफोबिया। तो यहाँ पर ये सिनोफोबिया हो जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो यहाँ पर जो एक्सट्रीम फियर ऑफ डॉग्स होता है वो सिनोफोबिया की कैटेगरी में आता है। एगोराफोबिया देखिए भीड़ से डर लगेगा इसको, एगोराफोबिया को ये क्राउड से डरेगा, क्राउड से डरेगा एगोराफोबिया वाला। और हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया तब होता है दोस्तों जब आपको कुत्ते ने काट लेता है, कुत्ता काट लेता है, उसके बाद जो पानी से आपको डर पैदा होता है उसे हाइड्रोफोबिया कहते हैं। ओके, मतलब रैबीज वायरस के फैल जाने की वजह से जो पानी से डर लगता है उसे हाइड्रोफोबिया कहते हैं। ओके, एक्वाफोबिया भी पानी से डर है, लेकिन ये किसी बीमारी की वजह से नहीं होता, ये नेचुरली पानी से डर होता है। सीनोफोबिया बताया ही डॉग से डर होता है। तो I hope it is understood. आइए इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। देखिए, agoraphobia involves fearing and involving places, भीड़ से डर होता है बेसिकली। हाइड्रोफोबिया एक्सट्रीम और irrational fear of water, specially as a symptom of rabies in humans. Hydrophobia कहने का मतलब आप बीमार हैं, आपको रैबीज हो गया है, कुत्ते के काटने से जो बीमारी होती है अन्य जानवरों के काटने से, इस वजह से आपको पानी से डर लग रहा है। एक्वाफोबिया नेचुरल पानी से आपको डर लगता ही लगता है, वो एक्वाफोबिया हो गया, किसी बीमारी की वजह से नहीं। Cynophobia extreme fear of dogs. तो एक्वा हाइड्रोफोबिया एक्वाफोबिया में समझ में आया होगा। हाइड्रोफोबिया तब होगा जब आपको किसी बीमार हैं, आप कोई वायरस से ग्रस्त, रेबीज वायरस से ग्रस्त हैं, उस वजह से पानी से डर लग रहा है, तो वहाँ पे क्या हुआ, हाइड्रोफोबिया हुआ। एक्वाफोबिया मीन्स आपको पानी से डर नॉर्मल लगता है, किसी बीमारी की वजह से नहीं। Find out correctly spelled word. यहाँ पे चार विकल्प हैं गायनेकोलॉजी के, तो यहाँ पर आप अगर देख पा रहे होंगे तो डी वाला विकल्प एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में डी जवाब देने वाले एकदम सही है। Gynaecology, G Y N A E C O L O G Y, ध्यान में रखिएगा। गायनेकोलॉजी जो स्त्री रोग विशेषज्ञ होता है वो गायनिक कहलाता है। Find the correctly spelled word आपको बताना है यहाँ पर। कॉस्मोपॉलिटन, अजिमुलेशन, कॉम्पिटिशन, ये क्या है, कंपाइटेशन, विंडिस्केशन, फैसिनेशन। तो यहाँ पर दोस्तों यही वाला सही लग रहा है मुझे। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो बिल्कुल डी है, फैसिनेशन मीन्स आकर्षण, वो यही सही है। इसकी spelling F A S C I N A T I O N, ये बिल्कुल सही है, करेक्टली स्पेल्ड है।
Fascination, very strong attraction that makes, uh, something very interesting. London has a fascination all of its own. To go to somebody's head, ये एक idiom है, आपको इसकी मीनिंग बताना है। To go to somebody's head. Question number 8, if you are going to somebody's head it means you are making somebody dizzy और slightly drunk. या तो किसी को थोड़ा सा आप, अ, शराब पिला दे रहे हैं या उसे थोड़ा सा भौचक्का बेहोश टाइप का कर दे रहे हैं, ये मतलब होता है। ओके, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 में to make someone dizzy और स्लाइटली ड्रंक, ये होता है to go to somebody's head, ध्यान में रखिएगा, to go to somebody's head. Next आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। I shall not allow you to go home. अब यहाँ पे ये भी एक ग्रामर का क्वेश्चन मैंने जैसा कि पहले ही बताया था, एक दो क्वेश्चन आज आ गए हैं और, uh, डोंट माइंड, VOCAB के लिए ही ये चैनल है और VOCAB के ही क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। आज आ गए हैं। I shall not allow you to go home dash you complete this work. तो देखिए यहाँ पे कंडीशन है, जहाँ शर्त होती है वहाँ पर अनलेस का यूज होता है। ये बहुत ही अंडरस्टूड है, बहुत ही सिंपल एक कॉन्सेप्ट है। जहाँ पर शर्त होगी कि जब तक तुम ये काम नहीं करोगे मैं तुम्हारे पैसे नहीं लौटाऊंगा, unless you do this work I will not return your money, ऐसे यूज होता है ये। अनलेस का प्रयोग होगा, शर्त का बोध कराने के लिए यूज होता है। To bring somebody to book, ये एक, अ, पूछा जाता है बार बार, खासकर SSC cgl और वनडे एग्जाम्स में। और to bring somebody to book, to punish, uh, someone, to reveal, to add more facts, to book a seat. Question number 10, तो यहाँ पर टू पनिश, अ, समवन यहाँ पे, अ, सही होगा। क्वेश्चन नंबर 10 में जिन दोस्तों के जवाब ये आ रहे हैं वो बिल्कुल सही हैं। तो दोस्तों आज के ये 10 क्वेश्चन थे। और ज़्यादा दोस्तों में प्लीज़, अ, इस चैनल को शेयर कीजिए, नया नया चैनल है, आप ही का चैनल है दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सो that हमारा उत्साह बढ़ सके और हम और ज़्यादा जोश से, और जैसे ही हम लाइव आने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं इस चैनल पे, तो आपका डेली लाइव शो चलेगा। एक टाइम हम बिल्कुल फिक्स कर देंगे, उस टाइम पर हम डेली लाइव आएंगे। कमेंट में ज़रूर बताइएगा किस टाइम पर आप लाइव हमें देखना, शाम को ही मैं आ पाऊँगा तो शाम को किस समय पर आप कंफर्टेबल हैं। एक, अ, स्लॉट तो बुक है 9 से 10 वाली, वो मैं पहले ही लाइव आता हूँ, उसमें मिक्स क्वेश्चन होते हैं लिटरेचर के, VOCAB के, ग्रामर के, उसमें मिक्स क्वेश्चन होते हैं। लेकिन ये एक्सक्लूसिवली वनडे एग्ज़ाम और बाकी जहाँ पर भी VOCAB पूछी जाती है उन एग्ज़ाम्स के लिए है। तो आप बताइएगा किस टाइम पर अप्रोप्रिएट रहेगा लाइव आना, और तो मैं उस समय पर लाइव आने की सोचूंगा। Okay, thank you very much for watching this. God bless you all.